50% से लेकर के 80% के अनुदान पर यानी Subsidy पर यानी इतने कम दाम पर आपको ट्रैक्टर या कृषि यंत्र मिल सकता है। कैसे मैं आपको बताऊंगा अभी इस पूरे इस वीडियो में, तो आप पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। देखिए, यदि आप एक किसान हैं और आपको खेती बाड़ी करने के लिए कृषि यंत्र या फिर ट्रैक्टर चाहिए तो आपको 50% कम दाम पर यानी आधे दाम पर मिल सकता है। और यदि आपको कृषि यंत्र चाहिए तो वो 80% कम दाम पर मिल सकता है। ट्रैक्टर पर 50% की छूट है, यानी आधा दाम में आपको ट्रैक्टर मिल जाएगा। और ट्रैक्टर या कृषि से जुड़े अन्य जो उपकरण है उस पर 80% छूट है, यानी सिर्फ आपको 20% दाम देना है। अगर 100 रुपया दाम है तो आपको 20 रुपया मात्र देना है और आपको वो सामान मिल जाएगा। कैसे मैं आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं ये जो है ये कृषि पशुपालन एवं सहकारिता विभाग झारखंड रांची के द्वारा जो है वो प्रकाशित किया गया है। हालांकि ये इस प्रकार की योजना हर जिले में चल रही है और अभी ही चल रही है, तो इस बात को आप ध्यान रखें कि आप जहां के रहने वाले हैं वहां का लोकल जो न्यूज़पेपर है उस पर आप ध्यान से अगर देखेंगे तो आपको जो है वो इस प्रकार का न्यूज़ आपको मिल जाएगा। या फिर आप जो अपने जिले का जो भूमि संरक्षण विभाग है वहां पर जाकर के आप इसको पता कर सकते हैं। भूमि संरक्षण कार्यालय में जाइए, वहां जाकर के आपको इसके बारे में जानकारी मिल जाएगी। हर जिले में इस प्रकार की सूचना जो है वो निकाली हुई है। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ गोड्डा जिले का, देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है अनु अनुदानित दर पर Mukhya Mantri Tractor Vitran Yojana के लिए आवेदन करने हेतु सूचना। विभागीय स्वीकृत्यादेश संख्या इकहत्तर दिनांक कितना द्वारा वित्तीय वर्ष 2023-24 और 24-25 के कृषक समूहों, महिला समूहों, सहायता महिला स्वयं सहायता समूहों, पानी पंचायतों, जल छाजन समितियों, लैप्सों, पैक्स, अन्य संगठनों को Mukhya Mantri Tractor Vitran Yojana विवरण एवं लक्ष्य। देखिए, ये आमतौर पर उनको दिया जाता है जो कृषक समूह है, यानी किसानों का समूह है, या फिर महिला स्वयं सहायता समूह है, या फिर जो पानी पंचायत है, जल छाजन समिति है, लैम्प्स पैक्स है, या अन्य जो संगठन है उस संगठन को दिया जाता है। आपको पर्सनल ये नहीं दिया जाएगा, इंडिविजुअल नहीं दिया जाएगा। Mukhya Mantri Tractor Vitran Yojana के अंतर्गत में यदि आप ट्रैक्टर लेते हैं, इसमें बड़ा वाला ट्रैक्टर की जनरली हम बात कर रहे हैं जो लगभग 34 से लेकर के 40 एम एक्स एच पी तक होता है वो वाला, तो उसमें अगर हम बात करें तो आपको 50% कम दाम पर वो ट्रैक्टर आपको मिल सकता है। यानी आपको जो है वो तकरीबन जो है वो 50% यानी आधे दाम पर आपको वो ट्रैक्टर मिल जाएगा। और इसमें जो लक्ष्य दिया गया है वो एस पी पंद्रह टी एस पी बीस ऐसा यहाँ पर लक्ष्य दिया गया है।
दूसरा जो है वो आप देख सकते हैं 80 प्रतिशत अनुदान पर कृषि का यंत्र मिल सकता है। मतलब आपके पास ट्रैक्टर पहले से है, आपको उसका जो हल है वो वाला लेना है तो आपको 80 प्रतिशत अनुदान पर मिल सकता है। और इसके लिए भी वही है कि आपको जो है वो पर्सनली नहीं दिया जाएगा, बल्कि ये जो है ये समूहों को दिया जाएगा। और इसका भी लक्ष्य आप देख सकते हैं वो एस पी बीस, टी एस पी जो है वो बीस है। वित्तीय वर्ष 2023-24 का ये है। और यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि ट्रैक्टर जो है वो 10 लाख का है, जिसमें 5 लाख आपको देना है, 5 लाख सरकार Subsidy देगी और आपको ट्रैक्टर मिल जाएगा। ठीक इसी प्रकार से रोटा रोटावेटर जो है 4 इंच 6 इंच लिखा हुआ है, इसमें आपको 80 प्रतिशत जो है वो अनुदान मिलेगा। वर्तमान दाम यहाँ जो दिया गया है वो 3 लाख है, मतलब आपको जो है वो 3 लाख का जो 80 प्रतिशत होता है यानी तकरीबन दो लाख चालीस हजार के आसपास में आ, वो सरकार देगी, आपको सिर्फ साठ हजार देना है। कल्टीवेटर, डिस्क हॉरो एवं अन्य जो जो उपकरण है वो सारा उपकरण, थ्रेसर वगैरह सब चीजें, तो ये सब अगर आपको लेना है तो 80 प्रतिशत कम दाम पर आपको मिल सकता है। बस आपको करना क्या है, आपको एक सबसे पहले समूह होना चाहिए, किसानों का एक समूह, महिला समूह या पं, पानी पंचायत, ये गठन करना है। और उसके बाद आपको चल जाना है भूमि संरक्षण विभाग, वहां से फॉर्म ले लेना है। फॉर्म लेने के बाद जो है आपको उस फॉर्म एवं अन्य जो उसमें विधायक की अनुशंसा होगी वो सब सब कराते हुए आपको पुनः ले जा करके उसी ऑफिस में जमा कर देना है, भूमि संरक्षण कार्यालय में आपको जमा कर देना है। ट्रैक्टर एवं सहायक कृषि यंत्रों के वितरण में वैसे लाभुक समूहों को प्राथमिकता दी जाएगी जिस समूह के सदस्यों के पास खेती योग्य 10 एकड़ से अधिक भूमि होगी। वैसे समूहों को दिया जा सकता है जिसके पास 10 एकड़ से ज्यादा भूमि होगी, और वैसे समूहों को भी दिया जा सकता है जिसके पास एलएमवी का जो है वो लाइसेंस होगा, लाइट मोटर व्हीकल का, मतलब फोर व्हीलर का अगर आपके पास लाइसेंस है तो आपको ट्रैक्टर जल्दी दिया जाएगा, मतलब प्राथमिकता के तौर पर आपको दिया जाएगा। तो अगर आप किसान हैं या और अगर आप लेना चाहते हैं ट्रैक्टर या फिर कृषि से जुड़े यंत्र, तो आप अतिशीघ्र अपने जिले के भूमि संरक्षण विभाग पहुंचिए या कृषि विभाग पहुंचिए, या फिर अपने ब्लॉक में जाकर के जो ब्लॉक एग्रीकल्चर ऑफिसर होता है उनसे आप बात कीजिए, जो आपके ब्लॉक में बीटीएम है उनसे बात कीजिए, वहां से आपको इस संबंध में और ज़्यादा सूचना मिल जाएगी और हो सकता है कि आपको फॉर्म वगैरह भी वहीं मिल जाएगा। आप तमाम प्रक्रियाओं को जान करके और इसको आप अतिशीघ्र जो है वो कर लें अगर आप इसमें इच्छुक हैं तो। धन्यवाद।